हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन के बारे में, ठीक है, जिसमें पहला कंपाउंड है NAPHTHALENE. तो NAPHTHALENE एक पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन है, जिसमें पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन उसे बोलते हैं जो दो से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा बेंजीन रिंग फ्यूज़ होती है और उसमें कार्बन और हाइड्रोजन ही होते हैं, ठीक है। तो NAPHTHALENE है जो इसमें दो रिंग होती है जो फ्यूज़ होती है, ठीक है, और दो एटम ऐसे होते हैं जिनमें वन ही बॉन्ड होता है कॉमन, ठीक है, उसे हम बोलेंगे NAPHTHALENE. तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे आप देखते हो कि दो बेंजीन रिंग है जो फ्यूज़ है, तो जिसे हम बोलेंगे NAPHTHALENE, ठीक है। उनका ये उसका Structure है। आप अगर अल्फ़ा बीटा से नंबरिंग करोगे तो ऐसे आएगा और वन टू थ्री से करोगे तो ऐसे उसका नंबरिंग आएगा, ठीक है। तो ये उसका कॉमन Structure है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे उसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल Structure, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल Structure में क्या आएगा कि NAPHTHALENE में जितने भी कार्बन एटम है वो एस पी टू हाइब्रिडाइज होंगे, जितने भी और कार्बन और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन है वो एक ही प्लेन में लाई करेंगे, ठीक है। और ओवरलैपिंग होगा यहाँ पे side by unhybridise P orbital का, तो वो पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्रोड्यूस करेंगे above and below the plane, ठीक है, और जिसमें टेन इलेक्ट्रॉन रहेंगे, ठीक है। NAPHTHALENE जो है वो एरोमेटिक कैरेक्टर शो करता है, ठीक है, क्योंकि वो हकल रूल को फॉलो करता है, ठीक है। C nine and C ten जो इलेक्ट्रॉन जो पोजीशन है, ठीक है, वो रिंग फ्यूज़न कहलाती है, क्योंकि उसी पॉइंट पे यहाँ पे रिंग दोनों फ्यूज़ होती है, ठीक है। NAPHTHALENE का Structure देखिए, अब नाइन और टेन पोजीशन जो है वो फ्यू रिंग का फ्यूज़न पॉइंट कहलाती है, क्योंकि वहाँ से रिंग ज्वाइन होती है, ठीक है। तो ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के बारे में बात हो चुकी है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट जो है वो रेजोनेंस है, ठीक है। तो रेजोनेंस में आप देख सकते हो कि जो NAPHTHALENE के रेजोनेंस है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू रेजोनेंस हाइब्रिड जो होंगे वो थ्री केकुले Structure का यहाँ पे NAPHTHALENE में बनेगा, ठीक है। तो पाई जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो डी लोकलाइज होंगे ओवर बोथ रिंग, ठीक है। तो आप रेजोनेंस Structure अगर देखो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहले ये रेजोनेंस जो बेंजीन की दो रिंग होती है, ठीक है, उसमें पहली जो रिंग है उसमें पहले रेजोनेंस स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये बॉन्ड यहाँ, ये बॉन्ड यहाँ और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो ऐसा Structure बनेगा, ठीक है। और ये यहाँ चला जाएगा तो अब दूसरी रिंग में रेजोनेंस होगा तो ये हमारा तीसरा कंपाउंड बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख लीजिए रेजोनेंस क्या होता है, पहले और लास्ट जो Structure होता है ना उसमें बॉन्ड का लोकलाइजेशन चेंज हो जाता है, ठीक है। उसमें बॉन्ड आप देख लो यहाँ पे कैसा है, यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से रेजोनेंस होता है। ये हमारे हो गए रेजोनेंस Structure ऑफ NAPHTHALENE, ठीक है। <clears throat> तो ये Structure के बारे में बात हो गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं Synthesis, ठीक है। तो Synthesis में हम पहला देखें, ठीक है, तो जो NAPHTHALENE है, ठीक है, वो पहले पेट्रोलियम में से फॉर्म किया जाता है, उसका Synthesis होता है। तो जब हम पेट्रोलियम को पास करते हैं कॉपर में तो वो NAPHTHALENE एंड मिथाइल NAPHTHALENE बनाते हैं। उसके बाद मिथाइल NAPHTHALENE का फर्दर वो रिएक्ट करता है एच टू के साथ और NAPHTHALENE का फॉर्मेशन करता है, ठीक है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो पेट्रोलियम फ्रैक्शन है, ठीक है। उसको जब आप हीट करोगे तो यहाँ पे दो कंपाउंड बनेंगे, NAPHTHALENE एंड मिथाइल NAPHTHALENE. उसके बाद मिथाइल NAPHTHALENE का फिर से रिएक्शन होगा एच टू के साथ, तो NAPHTHALENE का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ये पहला हमारा Synthesis हो चुका है। सेकंड हमारा जो Synthesis है वो है from four phenyl one butane, ठीक है। तो फोर फिनाइल वन ब्यूटेन को जब हम पास करते हैं रेड हॉट कैल्शियम ऑक्साइड के साथ, तो वहाँ पे NAPHTHALENE का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हो कि कैसे उसका Synthesis हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो Synthesis है वो है from four phenyl three butanoic acid, ठीक है। तो four phenyl three butanoic acid को जब H two S O four के साथ रिएक्शन करेंगे तो यहाँ एच टू का मॉलिक्यूल निकल जाएगा और हमारा एक इंटरमीडिएट बनेगा। उसके बाद उसको जब जेडन के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो हमारा NAPHTHALENE का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा हवर्ट Synthesis जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेंजीन जब सक्सिनिक एनहाइड्राइड के साथ उसको हीट करते हैं in presence of A L C L three, तो B beta benzoyl propionic acid बनता है। उसके बाद उसका रिएक्शन जब हम जेडन के साथ करते हैं एच सी एल की प्रेजेंस में, तो गामा फिनाइल ब्यूटारिक एसिड बनता है। उसका जब रिएक्शन हम एच एफ या तो पी पी ए के साथ करते हैं तो अल्फा टेट्रा टेट्रालोन बनता है, ठीक है। उसके बाद उसका जब हम हीट करते हैं जेडन के साथ तो एच सी एल की प्रेजेंस में तो टेट्रालिन बनता है। टेट्रालिन को जब हम पैलेडियम के साथ हीट करते हैं तो NAPHTHALENE का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो पहले आप देख लीजिए बेंजीन का सक्सिनिक एनहाइड्राइड के साथ A L C L three के साथ में प्रेजेंस में रिएक्शन करते हैं तो बीटा बेंजोइल प्रोपियोनिक एसिड बनता है। उसके बाद उसको जेडन के साथ रिएक्शन करते हैं एच सी एल की वजह से तो गामा फिनाइल ब्यूटारिक एसिड बनता है। उसके बाद उसको एच एफ या तो पी पी ए के साथ आप रिएक्शन करवाओगे तो अल्फा टेट्रालोन बनेगा। उसके बाद उसका जेडन के साथ रिएक्शन करवाओगे, जेडन अमालगम, ठीक है, उसे बोलेंगे एच सी एल की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो टेट्रालिन बनता है। उसको जब हम पैलेडियम के साथ हीट करते हैं तो यहाँ पे आप NAPHTHALENE का फॉर्मेशन देख सकते हो, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हॉवर्थ Synthesis जो हर बार पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद है रिएक्शन ऑफ NAPHTHALENE, ठीक है। तो NAPHTHALENE जो है वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है, रिडक्शन देता है, ऑक्सीडेशन देता है, ठीक है। कॉमन हमने थ्री रिएक्शन अभी देखे हैं। तो पहला हमारा है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। तो NAPHTHALENE जब इलेक्ट्रोफाइल है वो C one and C one C two position पे ज़्यादा अटैक करता है, क्योंकि जहाँ वो अटैक वहाँ पे अगर वो अटैक करता है तो ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट बना है, तो C one and C two उसकी मोस्ट फेवरेट पोजीशन रहती है, ठीक है। और वन सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट जो होती है टू सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट से ज़्यादा स्टेबल होती है, ठीक है। तो जो यहाँ पे जो रिएक्शन होंगे इलेक्ट्रोफाइल से वो सब मोस्ट ऑफ जो रिएक्शन होंगे वो पोजीशन वन पे होंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जांपल दिखा है कि NAPHTHALENE जब का इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है तो यहाँ पे दो प्रोडक्ट बनती है, लेकिन जो फर्स्ट पे प्रोडक्ट बनती है वो ज़्यादा स्टेबल होती है और टू पे जो सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट बनती है वो लेस स्टेबल होती है, ठीक है।
तो पहला हमारा नाइट्रेशन, ठीक है। तो नाइट्रेशन हमको पता है कि H two S O four and H N O three के साथ होगा NAPHTHALENE का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वन नाइट्रोनेप्थलीन का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। ये मुझे समझाने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि ये सब तो आपको बेंजीन में ही पता चल गया होगा, तो ये भी पता चल गया होगा। सेकंड है सल्फोनेशन। तो सल्फोनेशन को आपको पता है H two S O four के साथ होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वन NAPHTHALENE सल्फोनिक एसिड यहाँ और टू NAPHTHALENE सल्फोनिक एसिड, दो प्रोडक्ट बनती है, ठीक है। ये हो गया। अब हमारा थर्ड है हेलोजिनेशन। तो हेलोजिनेशन में आप कोई भी ले सकते हो, B R two C L two I two F two, ठीक है, कोई भी हेलोजन ले सकते हो। तो NAPHTHALENE का जब हम हेलोजिनेशन करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे ब्रोमिनेशन किया है हमने, तो आप देख रहे हो वन ब्रोमो NAPHTHALENE बनेगा, ठीक है। उसके बाद है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। तो जब ये रिएक्शन है वो पोलैरिटी, सॉल्वेंट के पोलैरिटी पे डिपेंड करता है, ठीक है। NAPHTHALENE जब रिएक्ट करता है एसिटाइल क्लोराइड तो एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ एन सी एल टू, तो वन एसिटाइल NAPHTHALENE लेता है, बस नाइट्रोबेंजीन के साथ रिएक्शन करेगा तो टू एसिटाइल NAPHTHALENE देगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो रिएक्शन किसके बेस पे होगा, सॉल्वेंट के पोलैरिटी के बेस पे, ठीक है। तो NAPHTHALENE देखो आप C A, C H three C O C L या तो एल सी एल थ्री के साथ नॉन पोलर के साथ जब NAPHTHALENE रिएक्शन करता है तो वन सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाता है, और पोलर सॉल्वेंट के साथ जब रिएक्शन करता है तो टू सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है रिडक्शन, ठीक है। तो NAPHTHALENE का देख लीजिए रिडक्शन रिएक्शन यहाँ पे दिए गए हैं, एच टू और एन आई के साथ होंगे तो टेट्रालिन, टेट्रालिन बनेगा, और एन ए है तो सोडियम है तो अल्कोहल के साथ होता है वन फोर डाईहाइड्रोनेप्थलीन बनाएगा, ठीक है। आइसोपेंटानॉल के साथ होगा तो टेट्रालिन बनाएगा, ठीक है। तो उसके रिडक्शन के रिएक्शन हो चुका है। अब ऑक्सीडेशन, तो ऑक्सीडेशन में क्या आएगा कि NAPHTHALENE का जब ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है, C R two O three और C A three C O double H की प्रेजेंस में, तो वन फोर नेप्था फिनॉन बनेगा, ठीक है। और एयर की प्रेजेंस में उसको हीट करेंगे तो थैलिक एनहाइड्राइड का फॉर्मेशन होगा। ये उसके ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गए चुके हैं, ठीक है। अब लास्ट पॉइंट है Medicinal uses of NAPHTHALENE। तो NAPHTHALENE को यूज़ किया जाता है manufacturing of dye, explosive and synthetic resin की प्रोडक्शन में, ठीक है। यूज़ किया जाता है एज अ माउथ रिपेलेंट और making alpha NAPHTHALENE, beta and alpha के Synthesis में यूज़ किया जाता है। NAPHTHALENE जो है वो कॉमर्शियल उस, उसका है प्रोडक्शन ऑफ थैलिक एनहाइड्राइड, ठीक है। उसके बाद है कि NAPHTHALENE जो है वो मैन्युफैक्चर सम जो ड्रग होती है उनके मैन्युफैक्चर में यूज़ किया जाता है, जैसे कि नेप्थाजोलिन, प्रोपानोलॉल, ठीक है। NAPHTHALENE ड्रग जो होती है वो cough, urine infection, eye infection सब में यूज़ किया जाता है। वेटरनरी मेडिसिन में यूज़ किया जाता है NAPHTHALENE। NAPHTHALENE प्लास्टिक बॉटल की प्रिपरेशन में भी यूज़ किए जाते हैं। अब बात करते हैं डेरिवेटिव ऑफ NAPHTHALENE, ठीक है। तो NAPHTHALENE के डेरिवेटिव नेप्थल आएगा, ठीक है, ये हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव है। नेप्थेलामाइन आएगा, ये अमीनो डेरिवेटिव है NAPHTHALENE का, ठीक है। उसके बाद है ये NAPHTHALENE वन फाइव डायल, ठीक है। और फोर्थ है हमारा four amino three hydroxy NAPHTHALENE one sulphonic acid. तो ये जो चार हमने देखे वो NAPHTHALENE के डेरिवेटिव है। तो यहाँ पे हमारा NAPHTHALENE वाला टॉपिक खत्म हुआ। मैं जानती हूँ बहुत स्पीड से हुआ है, लेकिन आप लोगों को समझ में आ जाएगा। Thank you.